दोस्तों ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी लोगों के लिए जो अपना खुद का सी एस सेंटर ओपन करना चाहते हैं, अटल सेवा केंद्र ओपन करना चाहते हैं। आपके काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर बताइए कितना खर्चा आएगा एक कॉमन सर्विस सेंटर ओपन करने में। तो इस वीडियो में आपको सारा कुछ बताऊंगा, तो वीडियो को आप कंप्लीट देखना, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये मेरे फ्रेंड की ही शॉप है, कॉमन सर्विस सेंटर है। यहाँ पर दोस्तों जो मेन मेन चीज़ है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो जो सबसे जो पहली चीज़ है जो आपको ज़रूरत पड़ेगी एक कॉमन सर्विस सेंटर खोलने के लिए, वो है आपका सिस्टम। आपके पास चाहे डेस्कटॉप हो चाहे लैपटॉप हो, आप कुछ भी ले सकते हो, जो भी आपकी मर्जी है। यहाँ पर जो लैपटॉप है जो अभी फ़िलहाल यूज़ किया जा रहा है इस कॉमन सर्विस सेंटर में, उसमें देख लीजिए आप कितनी रैम है। तो इसमें दोस्तों आठ जी बी की रैम है, आई फाइव का प्रोसेसर है, इलेवन जनरेशन है और लेनोवो कंपनी है। तो इसका जो लिंक है वो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, जाके चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। कीबोर्ड माउस है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो डेस्कटॉप है उसमें देख सकते हो आप, ये जो हमने कीबोर्ड और माउस लाए हैं इसकी कॉस्ट भी करीब ग्यारह सौ रुपये है, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख लेना। और स्टार्टिंग के लिए दोस्तों आप दोनों चीज़ मत लेना, एक ही चीज़ से आपका काम चल जाएगा। आप सिर्फ डेस्कटॉप ले लोगे तो भी आपका काम चल जाएगा, या लैपटॉप ले लोगे तो भी आपका काम चल जाएगा, ठीक है। दोनों में ही सेम बात होती है, ऐसा कुछ नहीं है कि आपको कुछ और चाहिए होगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको Printer चाहिए होगा। अभी जो हम Printer यूज़ कर रहे हैं वो यूज़ कर रहे हैं एप्सन का, बहुत बढ़िया Printer है, लगभग ये तेरह चौदह हज़ार रुपये का आता है। और इसका लिंक मैं आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इसकी दोस्तों जो मेंटेनेंस कॉस्ट है बहुत कम होती है, वारंटी में तो कोई खर्चा नहीं आता इसमें, वारंटी जब चलती है उसके बाद भी बहुत ही सौ दो सौ में आपका इसमें काम चल जाएगा अगर रिपेयर करवाना हो तो, ठीक है। तो स्टार्टिंग में एक डेस्कटॉप एक Printer आपको चाहिए होगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको एक Lemination मशीन भी चाहिए। Lemination मशीन यहाँ पर जो यूज़ कर रहे हैं हम वो करीब तीन हज़ार या साढ़े तीन हज़ार रुपये की बड़ी मशीन है। एक छोटी मशीन भी आती है जो कि अगर आपकी दुकान पे कम लोग आते हैं, कम ग्राहक आते हैं तो उसके लिए सही रहेगी, बट ज़्यादा ग्राहक आते हैं तो उसके लिए आपको ये वाली मशीन लेनी पड़ेगी। ये बहुत काम की मशीन है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको ये इस तरीके का एक सिस्टम बनाना पड़ेगा, एक फर्नीचर बनाना पड़ेगा जहाँ पर आप अपने कंप्यूटर को रखोगे, लैपटॉप को रखोगे, Table कुर्सी होगी। इसके अलावा ग्राहकों के बैठ के बैठने के लिए यहाँ पर आपका एक स्टूल हो गया। तो ये बेसिक सामान है जो आपको चाहिए होगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको जो बैनर है वो छपवाना पड़ेंगे। इस तरीके से एक सी एस सेंटर का बैनर छपवाना पड़ेगा, अपना नाम दिखाना पड़ेगा। जितने भी काम आपकी दुकान पे होते हैं वो सारे काम आपको यहाँ पे लिखवाने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे कि निवास प्रमाण पत्र, आयुष्मान कार्ड, जो भी काम होते हैं सब कुछ आपको लिखवाने पड़ेंगे। टोटल मिला के दोस्तों यहाँ पर जो खर्चा है वो हम इसी भाई से पूछ रहे हैं कि कितना इस भाई का लगा है इसमें, ठीक है। तो एक मिनट बात करते हैं। तो कितना खर्चा आपका आ गया इसमें टोटल स्टार्ट करने में?
समथिंग अप्रोक्स एक लाख के आसपास हो
एक लाख में ये सेंटर ओपन हो चुका है, दोनों सिस्टम लगा के,
गया। सिस्टम कंप्यूटर Printer और इन्वर्टर लगा सब।
लगा के। तो यहाँ पर दोस्तों एक लाख में देखिए इनके पास लैपटॉप भी है और कंप्यूटर भी है, तो सारा सिस्टम आप एक लाख में स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास कम पैसे हैं तो आप देख लेना, आप सिर्फ कंप्यूटर से काम चला लेना या फिर लैपटॉप से काम चला लेना, बाकी इसमें कोई भी याद ऐसा नहीं है। और किराया कितना आपका, दुकान का किराया कितना दे रहे हो?
शायद मेरे तीन हज़ार।
तीन हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये किराया जा रहा है। और पूछ लेना कमाई कितनी होती है, कमाई कितनी हो जाती है?
हो जाते हैं पंद्रह बीस हज़ार के।
पंद्रह बीस हज़ार रुपये कमाई हो जाती है। दोस्तों देखिए आप यहाँ पर नौकरी से बहुत बढ़िया पड़े गए, अगर आप नौकरी नहीं करना चाहते दस पंद्रह हज़ार रुपये की, तो ये काम आप स्टार्ट कर सकते हो और एक लाख में आपका ये काम स्टार्ट हो जाएगा, बहुत बढ़िया वाला, ठीक है दोस्तों। इस वीडियो को यहाँ खत्म करता हूँ, कुछ और डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट कर देना और वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। Thank you very much.